मितो जैसा आप सभी जानते हैं आजादी के समय से हमारी पार्टी के लिए जम्मु कस्मीर का ये भूबाद बहुत महत्वपूर्ण रहा है और आजादी के समय से ही हमने इस भूबाद को हमेशा भारत के साथ जोड़े रखने के लिए बहुत प्रयास किये पंडित प्रेमनाट डोगरा के आंदोलन से लेकर स्वामा प्रसाद मुकर जी की सहादत तक ये पूरा संगर्ष पहले भारतिये जन्संग और फिर भारतिये जन्ता पार्टी ने आगे बढ़ाया क्योंकि हमारी पार्टी मानती है कि जम्मु कस्मीर हमेशा से भारत का हिस्सा है और रहेगा इसमें कभी कोई संसाई नहीं रहाएं हिए मगर कई साल हो गए है कि 2014 सतक है जम्मु कस्मीर पर हमेशा है अलगावाज की परचाई रही आतंकवाज की परचाई रही कि अलग अलग स्टेट और नॉन स्टेट एक्टर जम्मु कस्मीर को अस्थीर करते रहें और सभी सरकारों ने एक प्रकार से एफिस्मेंट की पॉलिसी से जम्मु कस्मीर को डील किया